नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge IQ. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, क्या भारत में 26 मई से Facebook और Instagram बैन हो सकते हैं? देखिए, अभी तक जो है 25 फरवरी को एक गाइडलाइन आई थी, सेंटर ने जो है यहाँ पे गाइडलाइन दी थी इन सब कंपनीज को कि इनको जो है यहाँ पे ये गाइडलाइन इंप्लीमेंट करना है अगले 3 महीनों में, लेकिन अभी तक जो है इन्होंने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया। इसी को लेके हो सकता है कि 26 मई से, मतलब कल से, Facebook Instagram जो है बैन हो जाए। देखो, आज के समय जो है सोशल मीडिया एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेगा, पूरे वर्ल्ड वाइड जो है लोग इसको यूज़ करते हैं फॉर एंटरटेनमेंट्स, और इसके अलावा जो है इसमें गेम्स भी आपको देखने को मिलेंगे और अपनी जो थॉट्स है वो भी शेयर करते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, जो वर्ल्ड के लीडर्स हैं वो भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। जैसे Twitter में आपको हर एक लीडर जो है, हर एक देश की एम्बेसी, हर एक देश का जो आपको एक पेज है वो आपको देखने को मिलेगा, और हर एक देश की इंफॉर्मेशन, उस देश में क्या चल रहा है और उस पर लोगों के व्यूज़ क्या हैं, वो आप यहाँ पे पता कर सकते हो और आप जो है यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। अब हाल ही में जो है भारत सरकार ने एक गाइडलाइन लेके आई थी फरवरी में, और उसी गाइडलाइन के अंडर में हो सकता है कि 26 मई से, यानी कि कल से, Facebook Instagram जो है बैन हो जाए। तो काफ़ी कुछ जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बताऊंगा मैं आपको कि भारत सरकार किस आर्टिकल का जो है यहाँ पे यूज़ करके इन सबको जो है यहाँ पे बैन कर सकती है Facebook Instagram को। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। अब देखो, रिसेंटली हुआ क्या है, तो जो सोशल मीडिया जाइंट्स हैं, जो बड़ी कंपनीज हैं, उनको जो है एक नोटिस दिया गया है सेंटर के द्वारा। मतलब जो भारत की केंद्र सरकार है उन्होंने उनको एक नोटिस दिया है, एक वार्निंग नोटिस दिया है। यहाँ पे ये बता रहे हैं कि जिस तरीके की गाइडलाइन जो है भारत सरकार ने रखी थी कि आपको आने वाले 3 महीनों में इस तरीके की गाइडलाइन जो है आपको लेके आना है, आपने उसमें कुछ भी काम नहीं किया, और अगर आप उस गाइडलाइन पर वर्क नहीं करते हो तो आने वाले 2 दिनों में हो सकता है कि बिल्कुल जो है यहाँ पे Facebook और Instagram को जो है बैन कर दिया जाए। और यहाँ पे सिर्फ Facebook Instagram की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे ओटीटी प्लेटफॉर्म की भी बात की गई थी। 25 फरवरी को जब ये गाइडलाइन आई थी तो ये गाइडलाइन सबके लिए थी, पूरा जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है उसके लिए थी, चाहे वो अमेजन प्राइम हो, चाहे वो नेटफ्लिक्स हो, इन सब के लिए, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ओटीटी प्लेटफॉर्म कैसे? देखो, ओटीटी प्लेटफॉर्म में अगर कोई भी एक वॉयलेंस सीन दिखाता है जहां पे जो है दो कम्युनिटीज लड़ रही हैं, तो उससे जो है हमारी सोवरेनिटी को काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो भारत सरकार का कहना यह था कि इससे जो हमारी सोवरेनिटी है उसको काफ़ी जो है इम्पैक्ट पड़ सकता है। और इसी को लेके 25 फरवरी को ministry of electronics and information technology ने यहाँ पे एक 3 महीने की डेडलाइन दी सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को। उन्होंने ये कहा कि ये जो नए रूल हैं इनको जो है आप जल्द से जल्द जो है इम्प्लीमेंट करो। ठीक है, भारत सरकार के नए रूल्स जो है वो इम्प्लीमेंट किए जाएंगे, लेकिन वो नए रूल्स थे क्या? देखो, भारत सरकार ने ये कहा था कि जो भी कोई भी ट्वीट होती है या कोई भी Facebook में कोई पोस्ट करता है, उसकी जो है प्रॉपर यहाँ पे मॉनिटरिंग होना चाहिए। अगर कोई भी ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट है उसकी जो है प्रॉपर मॉनिटरिंग होना चाहिए। प्लस एक कंप्लेंट रिजोल्यूशन भी होना चाहिए। मतलब कोई अगर एक व्यक्ति के खिलाफ जो है एक ट्वीट अगर किसी ने किया है तो उसके खिलाफ जो है यहाँ पे कंप्लेंट रेज करता है, तब भी जो है एक प्रॉपर कंप्लेंट रिजोल्यूशन यहाँ पे होना चाहिए। उसके अलावा जो कंप्लेंट्स जो रिपोर्ट है वो होना चाहिए, प्लस जो ऑब्जेक्शनेबल जो कंटेंट है उसका रिमूवल होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कंपनी ने इन सबको लेके कुछ भी यहाँ पे नहीं किया और भारत सरकार ने एक जो है उनको यहाँ पे वार्निंग दी है कि आप जल्द से जल्द जो है यहाँ पे इम्प्लीमेंट करो, नहीं तो हम जो है आपको यहाँ पे बैन कर सकते हैं। अब लेकिन 25 फरवरी को यहाँ पे हुआ क्या था, तो देखो जो भारत सरकार है उन्होंने कुछ रेगुलेशंस लेके आए थे सोशल मीडिया फर्म्स को लेके, Facebook और Instagram को लेके। आपको पता है उस समय जो है Twitter पे काफी जो है फेक मैसेज चल रहे थे और इनफैक्ट मैंने उस पर वीडियो भी बनाई थी कि जो बहुत सारी ट्वीट्स हैं उनको जो है रिमूव भी किया गया है। और उसके बाद भारत सरकार ने जो है यहाँ पे गाइडलाइन लेके आई। उन्होंने ये कहा कि अगर भारत सरकार कहती है कि ये कंटेंट जो है ये ऑब्जेक्शनेबल है या इनअप्रोप्रिएट है तो उसको जो है आपको रिमूव करना चाहिए विद इन 36 आवर। और प्लेटफॉर्म जो है वो यहाँ पे इंश्योर करेगा कि जो कंटेंट है उसको जो है हम यहाँ पे रिमूव कर रहे हैं 36 आवर में, प्लस जो लोगों की सेफ्टी है उसका भी जो है यहाँ पे ध्यान रखा जाए। लेकिन अब आप तो बोलोगे सर हमारे पास तो आर्टिकल 19 है, हमारे पास तो राइट टू फ्रीडम है। जी हाँ, देखिए राइट टू फ्रीडम बिल्कुल है, आप अपने ओपिनियन, आप अपने एक्सप्रेशन बिल्कुल दे सकते हो, लेकिन वो जब तक मान्य होते हैं, जब तक वो काम करते हैं, जब तक किसी और को दिक्कत ना हो। लेकिन अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये आता है कि इसको बैन क्यों कर रहे हैं, उसका रीजन क्या है। देखो सबसे बड़ा रीजन यह है कि आज के समय 3 महीने तक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने जो है इस इशू पे कोई भी काम नहीं किया, उन्होंने एक एक्शन भी नहीं लिया, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाया, जो भारत सरकार की गाइडलाइन थी उनको जो है यहाँ पे कुछ भी इंप्लीमेंट नहीं किया। इसी को लेके भारत सरकार ने जो है इनको एक एडवाइजरी जारी कर दी। लेकिन अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि भारत सरकार इसको बैन करेगी कैसे। देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है section 79 of information technology act 2000 का। सेक्शन 79 जो है वो ये कहता है कि अभी तक सेक्शन 79 अभी तक ये कहता है कि अगर मान लो मैंने कुछ ऑब्जेक्शनेबल जो है ट्वीट कर दी और उस पे जो है Facebook या Instagram की कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी, उस पे बिल्कुल भी जो है Facebook Instagram की यहाँ पे बिल्कुल भी जिम्मेदारी नहीं है कि थर्ड पार्टी जो है यहाँ पे क्या पोस्ट कर रही है, वो क्या चीज़ कर रही है, ठीक है, उससे किसको जो है प्रॉब्लम हो रही है, उसमें भारत में क्या हो रहा है या भारत के किसी हिस्से में क्या हो रहा है, उससे इनको कोई भी मतलब नहीं है। अब भारत सरकार इसी सेक्शन को जो है यहाँ पे क्या कर लेगी, हटा लेगी, या इसको जो है यहाँ पे अमेंडमेंट कर देगी, या भारत सरकार इसको हटा देगी।
तब जो है पूरी जो लाइबिलिटी है, पूरी जो जिम्मेदारी है वो आ जाएगी किस पे, इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, और उससे जो है इनको भारी नुकसान होगा। अब ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे पीपल्स क्या बोल रहे हैं? देखो, लोगों की अगर हम बात करें तो कुछ पीपल्स जो है यहाँ पे ये बोलते हैं कि ये बहुत अच्छा है कि सोशल मीडिया जो है यहाँ पे कोई भी एक्शन नहीं ले रहा, ठीक है। ये काफ़ी लोगों के लिए बहुत अच्छी बात भी, क्योंकि उनको जो है जो ऑब्जेक्शनेबल जो चीज़ें हैं वो पोस्ट करने को मिल रही हैं, ठीक है, जिससे जो है हम किसी भी देश की जो सोवेनिटी है उसको यहाँ पे हार्म पहुँचा सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो लोग ये भी बोल रहे हैं कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को जो है यहाँ पर रेगुलेट करना चाहिए और जो पॉलिसीज़ हैं, जो गाइडलाइन है भारत सरकार की, उनको जो है यहाँ पे जल्द से जल्द इंप्लीमेंट करना चाहिए। तो अब आपको क्या लगता है कि भारत सरकार की जो गाइडलाइन है उनको जो है Facebook Instagram को फॉलो करना या नहीं, फॉलो करना चाहिए या नहीं, या तो फिर अभी तक जैसा चल रहा है वैसे ही जो है चलते रहने देना चाहिए? तो कमेंट बॉक्स में जो है आप कमेंट कर सकते हो। ये था अंत इस वीडियो का। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।